हेलो दोस्तो मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले है हमारे कंप्लेट ब्लोगिंग कोर्स के पार्ट टू के बारे में दोस्तो पार्ट वन जिसमें हमने बताया था कि ब्लोगिंग क्या होती है और कैसे आपको करनी चाहिए तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो हमारे YouTube चैनल के playlist section में जाकर जो blogging का complete course का जो link है वो आपको playlist में मिल जाएगा तो वहाँ से आप लोग ये सारे वीडियो देख सकते हैं जो कि हम blogging के उपर बनाएंगे दोस्तो पहला वीडियो तो हमने अल्रेडी upload कर दिया है तो दोस्तो यह इस हम क्यों बना रहे है क्योंकि हम दोस्तो online earning करना चाहते है इंटरनेट से यानि कि हम earn money online की मैंने एक सीरीज चालू की थे जिसमें online earning करने के जो भी सही रास्ते है वो मैं आपको बताऊंगा तो इसमें सबसे पहला रास्ता है कि ब्लोगिंग क्या होती है और आज यह उसका दूसरा पार्ट है जिसमें हम जानेंगे कि वोट्स योर नीच क्या है यानि की आपकी केटेगरी क्या है दोस्तो आपको बहुत जरूरी होता है कि आपकी जो भी केटेगरी है उस हिसाब से आप अपना ब्लोग बनाए और उस चूस कर लेना है और आपको उसमें वर्क करना है तो यह आपका सबसे पहले को गया दो घंटे का टाइम जो कि आपने चूस कर लेना है उसके बाद आजाहें नीच का यानि कि दोस्तों केटेगरी कि आपको कौन सी केटेगरी में आना है मतलब आपका इंट्रेस किसमे है दोस्तों जिस पी चीज में आपका इंट्रेस से उस चीज में आपको आना है और उसी चीज में आपको ब्लोगिंग करना है ब्लोगिंग लिखना है क्योंकि आपक क्या क्या होती है इसके बारे में आपको थोड़ा बहुत बता देता हूं तो दोस्तों सबसे पहले केटेगरी है कि lifestyle नी दोस्तों अगर आपको lifestyle क्या category अगर चूझ करते हो तो अगर आप उसमें आपको सब कुछ आता है तो आप वह केटेगरी चूज करके ब्लोग बना सकते हो या फिर आठ निच दोस्तों अगर आप ड्रोइंग में अच्छे हो या फिर आप लोगों को सिखा सकते हो के ड्रोइंग कैसे करनी चाहिए तो आप आठ निच भी सिलेक्ट कर सकते हो बहुत सारे लोग है जिन्होंने एसे ब्लोग लिख दे हैं कि how to draw horse, how to draw rose इसे drawing की उन्होंने बहुत सारे blog लिख दे हैं और आज उनके पास free का सारा traffic आ रहा है और वो लोग इंटरनेट से earning कर रहे हैं तो आप चाहे तो आप भी यह कर सकते हो बस चरूरी है कि आपको अपनी category सिलेक्ट करनी है और वो category सिलेक्ट करनी है जि इसके बाद आती है दोस्तों एक न्यूज की नीज तो दोस्तों न्यूज की category एक एसी category है जिसमें आपको बहुत ही active रहना पड़ेगा यानि कि जो आमने समय लिया था कि दो गंटे तो हमें कम से कम बिताने ही चाहिए blogging में उससे भी आपको साय ज्यादा इसमें बिताने पड़ सकते है क्योंकि यह है blog की category उसके बाद अगर हम बात करें तो business and finance की भी category आती है तो business and finance में अगर आपको knowledge है आपको money के बारे में ज्यादा पता है और बहुत सारी चीज़े आप जानते है finance related तो उसके बारे में भी आप blog लिख सकते है अपनी website पर उसके बाद आता है entertainment niche तो दोस्तो entertainment niche में भी आप जा सकते हो अगर आपकी उसकी knowledge है फिर आता है food का niche दोस्तों अगर आपको food में रूची है यानि कि आप recipe बनाना जानते हो तो आप वो भी लोगों को लिख के सिखा सकते हो कि यह recipe कैसे बनाए बहुत सारे recipe wise भी blog है जो कि वहां से उनको technique का है अगर आपको technology का अच्छा खासा घ्यान है तो वहां से भी आप ब्लोग स्टार्ट करके पैसे कमा सकते हो दोस्तों फिलाल में आपको एक केटेगरी बता दू जैसे कि देखे यह website data bullet.com तो यह क्या करती है इन्होंने अपनी category पकड़ी है बायोग्राफी में तो यहां पर यह website उसमें rank होगी तो आप जैसा कि देख सकते हो तो इसलिए वजा से आपको अपनी category के अनुसार अपनी category चूश कर लेनी है जिसमें आप सबसे अच्छे हो यानि कि आप माहिर हो तो जो भी category आप चुन रहे है आपको उसमें थोड़ा समय लगाए दो दिन तीन दिन आपको पता चलना चाहिए कि आप जो category चुन रहे हो वो सही category है या नहीं तो दोस्तों अब मैं आपको उपर यह दो काम छोड़ देता हूँ कि यह आपको करने है अगले वीडियो आने तक जो सबसे पहला काम है कि आपको रोज के दो घंटे देंगे दूसरा काम है आपको आपको इस category में ही बलोगिंग करनी है उसके बार में हम अगले वीडियो में बात करेंगे तो आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही वीडियो अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजेगा और WhatsApp ग्रूप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूड किजेगा अगर इस वीडियो से संबंदित किसी भी तरह का प्रस्न पुछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट किजिएगा